मेरे अतीत में मुझ पर हुए दुष्कर्म मुझे चैन से जीने नहीं दे रहे हैं। मानो मैं अपने बचपन में ही जिए जा रही हूँ। वही ख्याल, वही सपने। मुझे उस भयानक अतीत से पूरी तरह बाहर आना है। कैसे होगा? सबसे पहले तो समझना होगा कि वो जो घटना है दुष्कर्म की, जो शायद 10, 15, 20 साल, 25 साल पहले घटी होगी, आज भी मन पर इतनी छाई हुई क्यों है? मन किसी भी विषय को, स्मृति को, घटना को क्यों पकड़ता है? इतना कुछ होता है दिन भर, प्रतिदिन, मन उसको तो नहीं याद रखता ना। कुछ विशेष घटनाओं को ही मन क्यों छपने देता है अपने ऊपर? क्या बात है? मन वही सब कुछ याद रखता है जो किसी भी तरह से उसके बचे रहने में, उसके आगे बढ़ने में सहयोगी हो। सुख एक तरह की उत्तेजना है, उत्तेजना में मन प्राण पाता है, मन सुख याद रखना चाहता है। दुख भी एक उत्तेजना है, उत्तेजना में मन प्राण पाता है, मन दुख को भी याद रखना चाहता है। और याद दिलाने की ज़रूरत नहीं कि दुख और सुख हमेशा एक दूसरे के संदर्भ में ही याद रखे जाते हैं। सुख आप बिल्कुल याद न रखें अगर दुख की तलवार आपके सर पर न लटक रही हो। सुख आप याद रखते ही इसीलिए हैं क्योंकि संभावना दुख की भी थी, दुख आया नहीं, अनिष्ट टल गया, वाह क्या राहत मिली। इसी बात की तो उत्तेजना है। हम्म?
कोई साधारण सा दृश्य हो, ट्रेन पटरी पर दौड़ रही है, आपको याद रह जाएगा क्या कभी? कितनी ही बार ट्रेन पटरी पर दौड़ी होगी, आपको बिल्कुल नहीं याद रहेगा। लेकिन कभी ऐसा हो जाए कि आप पटरी पार कर रहे थे, थोड़ा सा गुमशुदा थे मन से, देखा ही नहीं कि ट्रेन आ रही है और ट्रेन ने भी सीटी इत्यादि मारी नहीं, बीच पटरी पर दिखाई दिया कि ट्रेन बस ज़रा सी दूर है, छलांग मारकर आप दूर हुए बचे, ये दृश्य आपको बिल्कुल याद रह जाएगा। वो इंजन, उसका रंग अंकित हो जाएगा स्मृति पटल पर। और आप जितने ध्यान से देखेंगे गुजरती हुई इस ट्रेन को, उतने ध्यान से आपने ज़िंदगी में किसी ट्रेन को देखा नहीं होगा, क्योंकि घोर दुख आ सकता था, आया नहीं, बच गए। यही उत्तेजना है, इसी को सुख कहते हैं। घोर दुख आ सकता था, आया नहीं। परीक्षा फल जब घोषित होता है तो अक्सर हम दिखा देते हैं उन लोगों को जिन्होंने बहुत ऊंचे अंक हासिल किए हैं, उनकी तस्वीरें खींच ली जाती हैं, उनसे बातचीत साक्षात्कार कर लिया जाता है, उनसे पूछ लिया जाता है कैसा लग रहा है आपको, आप बिल्कुल शीर्ष पायदान पर बैठे हुए हैं, इतने आपके नंबर आ गए। और हम ये मानते हैं कि इन लोगों को बड़ी खुशी हो रही होगी, लेकिन नहीं, उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी नहीं हो रही होती। मैं उस मुकाम से गुज़रा हूँ इसलिए बता रहा हूँ। कुछ अच्छा लग रहा होता है क्योंकि थोड़ी बहुत तो सदा ही चीज़ें अप्रत्याशित होती हैं, कुछ भी पूरे तरीके से निश्चित तो होता नहीं परिणाम के घोषित हो जाने तक। आपने कितनी भी मेहनत करी हो, कितना भी अच्छा आपने पर्चा लिखा हो, लेकिन जब तक घोषित ही ना हो जाए कि आप सफल हो गए या आपने शीर्ष स्थान हासिल कर लिया, तब तक कुछ निश्चित नहीं होता। तो ठीक है, थोड़ी बहुत राहत तो मिलती ही है जब परिणाम औपचारिक रूप से घोषित होकर के सामने लग जाता है। लेकिन फिर भी ज़बरदस्त सुख इनको नहीं मिलता जो अव्वल स्थान हासिल करते हैं, जानते हैं सबसे ज़्यादा सुख किनको मिलता है? सबसे ज़्यादा सुख उनको मिलता है जो बस किसी तरीके से पास हो गए होते हैं, उनकी खुशी का ठिकाना नहीं होता। आपको अगर वाकई उत्सव देखना है, सेलिब्रेशन, तो आप टॉपर्स के पास मत जाइएगा। वहाँ आपको बस ऐसे ही थोड़ा बहुत कुछ एक दूसरे को बधाई देते लोग मिल जाएंगे, हाँ हाँ ठीक है, उसको पहले ही पता था कि इतना बढ़िया करके आया हूँ, होना ही है। आपको अगर वाकई एकदम जंगली वाइल्ड सेलिब्रेशन देखना है तो उनके पास जाइए जिनके चालीस दशमलव शून्य प्रतिशत आए हैं, जिनको नब्बे प्रतिशत पता था कि हम उत्तीर्ण होने के नहीं, अटकेंगे अटकेंगे, लेकिन पर कुछ ऐसी हवा चली है, कुछ आसमानी ऐसी कृपा उतरी है, हम्म, कुछ ऐसा धक्का लगा है कि एकदम बस सीमा रेखा पार ही कर गए हैं। उनके आह्लाद का कोई ठिकाना नहीं होता। सुख ऐसा ही है, वो दुख पर निर्भर करता है, और दुख भी ऐसा ही है। फिर गौर से समझिएगा, वो सुख की आशा पर निर्भर करता है। कुछ हुआ आपके साथ, क्यों आप मान रही हैं कि वो नहीं ही होना चाहिए था? क्योंकि आपको आशा थी कि कुछ और चलेगा जीवन में। अच्छा, क्यों थी वो आशा, मैं पूछूं तो? यहां तक की बात समझ में आई है? सुखी आदमी को सुख इसलिए है क्योंकि दुख सर पे मंडरा रहा था, बस किसी तरह टल गया। और दुख की जितनी घोर घटा मंडरा रही होती है सर पे, उसके टलने पर सुख उतना ही ज्यादा तीव्र होता है। तो सुख एक तनाव है। दुख का छट जाना भी तनाव है, दुख का बचे रह जाना भी तनाव है। सब अनुभूतियां एक तरह का तनाव ही होती हैं। यहां तक कि तनाव से राहत की अनुभूति भी तनाव पर ही निर्भर करती है। तनाव से राहत की अनुभूति कैसे होती है आपको अगर आपने तनाव न झेला होता?
सब अनुभूतियाँ इसीलिए तनाव है। इसीलिए अध्यात्म किसी तरह की अनुभूति, किसी अनुभव को प्रश्रय नहीं देता, प्रोत्साहन नहीं देता। अध्यात्म अच्छे से जानता है कि कोई भी अनुभव हो, है तो वो तनाव ही। सब एक ही पात के पक्षी हैं, सब एक ही मिट्टी से बने घड़े हैं। सुख हो, दुख हो, तनाव हो, राहत हो। इसी तरीके से दुख भी सुख की अपेक्षा पर निर्भर करता है। हमें क्यों लगे कि जो कुछ हमारे साथ हो रहा है हम उसके अधिकारी नहीं हैं? देखिए, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को। सहानुभूति मैं आपके प्रति व्यक्त करूं तो ये आपको मीठा लगेगा, पर आपके लिए उपयोगी नहीं होगा। जो बात आपके लिए उपयोगी है मैं आपसे वो कह रहा हूं। दुनिया में इतना कुछ चल रहा है, क्या वो हमें दुखी कर रहा है? हम्म? आप जिस गाय, जिस भैंस, जिस जीव का दूध पी रहे हैं वो दूध बलात्कार से ही आ रहा है। ये बात आपको दुखी कर रही है? बोलिए। अगर आप दूध पीते हैं तो निन्यानवे प्रतिशत संभावना है कि आपका दूध बलात्कार की उपज है। मादा जानवर को, गाय को या भैंस को जबरदस्ती गर्भाधान कराया जाता है। हम्म? कृत्रिम रूप से उसके यौनांग का छेदन करके उसमें नर पशु का शुक्राणु स्थापित किया जाता है। इससे स्पष्ट बलात्कार तो दूसरा नहीं हो सकता ना। ये तो वो बलात्कार है जिसमें बलात्कार तो बलात्कार ही है, ये शर्त रखी गई है कि बलात्कार के पश्चात गर्भ भी धारण करना पड़ेगा। ये दोहरा बलात्कार है। तो ये जो हम चाय कॉफ़ी पीते हैं ये बलात्कार से आ रहा है। ये बात तो हमें बहुत दुख नहीं देती ना, क्योंकि हमें इसके विरुद्ध कोई अपेक्षा ही नहीं है। हाँ, अपने जीवन को लेकर के हमें बड़ी अपेक्षाएं रहती हैं। जब हमारा जीवन उस तरीके से आगे नहीं बढ़ता तो हम बड़े दुख का अनुभव करते हैं। और हमें जितनी अपेक्षाएं थीं, आप गौर से देखिएगा अपनी उम्मीदों को, अपेक्षाओं को, वो सब सुख की थीं।
उन सब में कहीं ना कहीं भीतर सुख निहित था। वो सुख जब मिला नहीं, कुछ और हो गया तो उसको आप दुख का नाम दे देते हैं। वास्तव में दुखी अनुभव करके भी आप अपने सुख को ही याद कर रहे हैं, अपनी सुख की धारणा को ही जायज़ ठहरा रहे हैं। मेरे साथ बचपन में दुष्कर्म हो गया। अच्छा, दुष्कर्म माने क्या? दुष्कर्म माने वही बहुत कुछ जो दुनिया में सर्वत्र हो रहा है। हम्म? और आपके साथ हिंसा सिर्फ दुष्कर्म के माध्यम से तो नहीं हो रही ना। आपको अगर ये भी कहना है कि मेरे साथ जो व्यक्तिगत रूप से होएगा मैं बस उससे दुखी अनुभव करूंगी, तो आप ही के साथ, आप ही के साथ व्यक्तिगत रूप से न जाने कितने और भी अन्याय हो रहे हैं, आप उन पर क्यों नहीं दुखी अनुभव कर रही? कहिए। और उनमें से कोई भी अन्याय बचपन में हुए दुष्कर्म से कम घातक या कम तीव्रता का हो आवश्यक नहीं है। आपके शरीर में किसी ने आपकी अनुमति के बिना अपना शरीर प्रविष्ट करा दिया तो उसे आप दुष्कर्म या बलात्कार कह देते हैं, ठीक? लेकिन आपके नथुनों में कोई आपकी अनुमति के बिना जहर घोल रहा है, जहर घुसेड़ रहा है, प्रविष्ट करा रहा है, ये बलात्कार क्यों नहीं है? कहिए। अगर शरीर में किसी अमान्य वस्तु का प्रवेश ही बलात्कार कहलाता है तो आप जो सांस ले रहे हैं उसके माध्यम से आपका निरंतर बलात्कार क्यों नहीं हो रहा? आपके शरीर के छिद्रों में लगातार किसी ऐसी चीज़ को प्रवेश दिया जा रहा है जो आपने मांगी नहीं थी, जिसको आप अनुमति नहीं दे रहे और जो चीज़ आपके लिए जहरीली है, ये बलात्कार क्यों नहीं है? कहिए। यौनांगों में ही ऐसा क्या खास है जो नाक में नहीं है? इसी तरीके से आपके मुंह के माध्यम से आपके शरीर में न जाने क्या-क्या प्रविष्ट कराया जा रहा है जिसकी आपको जानकारी भी नहीं है। यौन बलात्कार अगर हो भी जाता है तो वो तो पाँच मिनट, दस मिनट, आधे घंटे, चार घंटे की अवधि का होता होगा, लेकिन मुंह से हम जो खा रहे हैं, पी रहे हैं, वो तो ज़िंदगी भर के लिए निरंतर हमें बलात् स्वीकार करने को विवश किया गया है ना, वो क्यों नहीं है बलात्कार? ये मैंने शरीर की बात करी दो उदाहरणों से, नाक और मुंह। अब मन की बात करता हूं।
आपके कानों से जो आपके मन में प्रविष्ट कराया जा रहा है, क्या वो सब कुछ आपकी अनुमति से हो रहा है? और जो कुछ प्रवेश कर रहा है क्या वो आपके लिए अच्छा है? क्या प्रेम के कारण वो आपके भीतर प्रविष्ट हो रहा है? बोलिए। स्त्री के शरीर में पुरुष का शरीर प्रवेश करे, हम उसको सदा तो बलात्कार नहीं कहते ना। यदि प्रेम के माहौल में घट रही है वो घटना, तो हम उसको संयोग कहते हैं, हम उसे मधुर मिलन कहते हैं, कहते हैं ना। इसी तरीके से आपके कान में जो चीज़ प्रवेश कर रही है, अगर वो प्रेम के कारण और बोध के कारण प्रवेश कर रही है तब तो ठीक है, और अगर वो अज्ञान में और बैर में और स्वार्थ में प्रवेश कर रही है तो क्या वो भी बलात्कार नहीं है? बोलिए। आपकी आंखों से आपके भीतर जो चीज़ें प्रविष्ट कराई जा रही हैं, क्या वो आपका बलात्कार नहीं है? बचपन में हुई एक घटना को हम क्या याद रखें जब दिन प्रतिदिन पूरी आबादी का, हम सभी का भिन्न भिन्न तरीकों से भीषण बलात्कार होता है? बोलिए। निश्चित रूप से अति अमानवीय है किसी का यौन शोषण करना, निश्चित रूप से घोर अपराध है किसी के शरीर का उत्पीड़न करना। लेकिन हम भूल क्यों जाते हैं कि बलात्कार के तरीके और भी हैं और उन दूसरे तरीकों के खिलाफ हम कभी आवाज़ नहीं उठाते। और आपके शरीर में जो चीज़ें प्रवेश कराई जा रही हैं उनके खिलाफ आपको कुछ नहीं बोलना। आपके मन का दिन रात बलात्कार कर रही है दुनिया, आपको उसके खिलाफ कुछ नहीं बोलना। हाँ, बचपन में एक घटना घटी थी, वो आपको याद रखनी है। वो चीज़ यही बताती है कि दिन प्रतिदिन आपके साथ क्या हो रहा है, इससे या तो आप अनभिज्ञ हैं या आपने इस तरह के शोषण को अपनी मूक सम्मति दे दी है। और अगर आपने मूक सम्मति दे दी है तो मुझे ये बताइए कि ये बलात्कार अगर दिन रात वाला स्वीकार करना ही है, इसको सम्मति दे ही देनी है, तो वो जो बचपन में हुआ था उसको भी सहमति दे दीजिए फिर। और अगर शोषण और अत्याचार के खिलाफ खड़े ही होना है तो बचपन की एक घटना के ही खिलाफ मत खड़े होइए। फिर तो ये जो निरंतर सर्वव्यापक सार्वजनिक बलात्कार है, इसके खिलाफ आवाज उठाइए ना।
ये जो वृहद स्तर पे बलात्कार चलता है दिन रात, उसी के खिलाफ आवाज़ उठाने का नाम अध्यात्म है। और एक अच्छे से बात समझिएगा, दैहिक तल पर भी जो बलात्कार होता है वो मात्र अभिव्यक्ति है आंतरिक बलात्कार की। ये जो आंतरिक बलात्कार दिन रात चल रहा होता है, यही जब जरा स्थूल हो जाता है तो दैहिक रूप में प्रकट हो जाता है। उदाहरण के लिए कोई कामुक फिल्मी गीत हो, वो दिन रात किसी व्यक्ति का बलात्कार कर रहा हो, कानों से उसमें प्रवेश करके भीतर ही भीतर उसका बलात्कार कर रहा है वो गीत। ये घटना सूक्ष्म है क्योंकि इसमें दिखाई नहीं पड़ रहा ना कि क्या हो रहा है। आप अगर एक फिल्मी गाना सुनते किसी व्यक्ति का चित्र खींचेंगे तो उस तस्वीर में बलात्कार जैसा कुछ कहीं नजर नहीं आएगा, तो आपको लगेगा ये तो साधारण घटना घट रही है, व्यक्ति बैठा हुआ है और ईयरफोन लगा करके गाना सुन रहा है या रेडियो पर गाना सुन रहा है, क्या फ़र्क पड़ता है, इसमें कहाँ कुछ शोषण जैसा है या हिंसक है। लेकिन इस व्यक्ति का ये जो आंतरिक बलात्कार हुआ है, इसी के फलस्वरूप जब ये जा करके किसी स्त्री का दैहिक और स्थूल बलात्कार करेगा तो सुर्खियां बन जाएंगी। मैं नहीं कर रहा, कह रहा कि बिल्कुल सीधा नाता है, निश्चित रूप से व्यक्ति के पास चुनाव होता है। एक ही गीत दो लोग सुन रहे हो, ज़रूरी नहीं है कि दोनों बलात्कारी बन जाएं। एक बलात्कार करेगा दूसरा नहीं करेगा, क्योंकि बीच में व्यक्ति की चेतना भी है और चुनाव भी है। लेकिन फिर भी जो सूक्ष्म बलात्कार का योगदान है, जो सूक्ष्म बलात्कार का काम है, उसको हम कैसे भूल सकते हैं? वो दिन रात आपके चित्त को दूषित करता है। तो वर्तमान के प्रति जरा सजग हो जाएं, क्या हो रहा है उसको वास्तव में जानें। देखिए, आपसे पूरी संवेदना रखते हुए भी मैं ये आग्रह करूंगा कि कोई ऐसा नहीं है जिसके अतीत में कोई ना कोई दुखदाई बात ना हो। लेकिन अतीत में जो कुछ भी दुखदाई होता है, यकीन मानिए उससे कहीं ज़्यादा दुख तो वर्तमान में है। हम बैठ के रो रहे हैं कि अतीत में पाँच लाख का घाटा हो गया था और वर्तमान में हमारे सामने हमारे पाँच करोड़ में आग लग रही है। कहीं ऐसा तो नहीं कि इस पाँच करोड़ की आग को बुझाने में जो श्रम लगेगा, उसी श्रम से कतराने के लिए, उसी श्रम से मुंह चुराने के लिए हम बीते हुए पाँच लाख का रोना रोते रहते हैं।
मैं सहानुभूति रखता हूँ, पूरी रखता हूँ आपसे, कृपा करके मुझ पर पाषाण हृदय होने का आरोप न लगा दीजिएगा। किसी बच्चे के साथ बचपन में दुष्कर्म हो, कुकृत्य हो, महापाप है, और जो ऐसा करे, दोषी हो, उसको सज़ा ज़रूर मिलेगी। अगर कानून सज़ा नहीं दे पाएगा तो अस्तित्व सज़ा देगा। तो मैं न जायज़ ठहरा रहा हूँ दुष्कर्म को, न ही दुष्कर्म जैसे घोर अपराध की गंभीरता को कम करके आंक रहा हूँ। जो मैं कह रहा हूँ वो समझने की कोशिश करिए। हमारे साथ हजार तरीके से दुष्कर्म हो रहे हैं और हमारे साथ आज हमारे सामने दुष्कर्म हो रहे हैं, हम उनसे बचें या अतीत की बात करें, कहिए। लेकिन मैंने कहा ना, दुख भी एक उत्तेजना है और उस उत्तेजना में अहंकार को सातत्य मिलता है। हम दुख याद रखना चाहते हैं ठीक वैसे ही जैसे हम सुख याद रखना चाहते हैं। तो हम याद रखे बैठे हैं, याद रखे बैठे हैं। अतीत के साथ एक बड़ी हमको सुविधा मिल जाती है, जानते हैं क्या? अतीत बदला नहीं जा सकता। हम्म? कल मेरी पतंग कट गई, इस बात पर आप एक हजार साल तक रो सकते हो। अतीत बदला तो अब जा नहीं सकता, पतंग तो कट चुकी है। कल मेरी पतंग कट गई, इसमें बड़ी सुविधा मिल गई, एक हजार साल तक रो सकते हो। कटी हुई पतंग लुट चुकी है, वो लौट के नहीं आएगी। कितनी सुविधा की बात है कि कोई अब आके नहीं कहेगा कि भाई तुम जिस बात पे रो रहे थे ना, वो बात सुधार दी गई, हम्म, उस बात का कुछ मुआवजा मिल गया, वो बात बदल दी गई। बदल ही नहीं सकती, पतंग कट गई कल यदि तो कट गई, अब सुविधा है, एक हजार साल तक रो, तुम्हें रोका जा ही नहीं सकता। लेकिन अगर तुमसे कहा जाए संभाल तेरी पतंग कटने वाली है, तो अब सुविधा नहीं है, क्योंकि ये जो कटने वाली पतंग है ये बचाई जा सकती है, और गड़बड़ ये कि बचाने की जिम्मेदारी तुम्ही पर आ गई। तो इसीलिए तुम कटती हुई पतंग पर ध्यान नहीं दोगे, तुम ध्यान दोगे कटी हुई पतंग पर। कटी हुई पतंग पर ध्यान देना, कटी हुई पतंग को याद रखना बड़ा अनुकूल लगता है हमको, क्योंकि पतंग कट गई, अब हम ठाठ से कहेंगे मेरी पतंग कट गई, और मैं उस बात पे रोता हूं, बड़ी प्यारी पतंग थी और धोखे से काटी गई थी। और अभी जो तेरी चार पतंगें कट रही हैं, इन पर कौन गौर करेगा, इन्हें कौन बचाएगा, यहां कौन जिम्मेदारी निभाएगा, इसकी हम बात नहीं करना चाहते।
अगर आपका वर्तमान आनंदप्रद होता तो क्या आपको अतीत का दुख याद आता? नहीं आता। माने वर्तमान में तो गड़बड़ है ही, तभी अतीत का दुख याद आ रहा है। जब आप आनंद में डूबे होते हैं, आपको अतीत के दुख याद आते हैं क्या? कहिए, बोलिए। आन, आनंद में नहीं है आप, इसका प्रमाण ही ये है कि अतीत बहुत याद आता है, अतीत के दुख सताते हैं। और अगर आनंद में नहीं है आप, तो माने वर्तमान में दुख है। तो आप किसका निवारण करना चाहते हैं? अतीत के दुखों का, जिनका अब कुछ बदला नहीं जा सकता, या जो सामने दुख खड़ा है उसका निवारण करना है? कहिए, जो सामने है उसकी बात करो ना। बीती ताही बिसार दे, इसीलिए कहा गया है। क्या करोगे पीछे की बात याद करके? पर हम बहुत कुछ करते हैं पीछे की बात याद करके। आनंद में तनाव नहीं होता, आनंद में एक तरह का लय होता है, लीनता होती है, उसमें तनाव विसर्जित हो जाता है तो अहंकार भी गल जाता है तनाव के साथ। ये हम चाहते नहीं, हम आनंद में जीना नहीं चाहते, क्योंकि आनंद हमें मिटा देगा। दुख बढ़िया चीज है, दुख हमें एक ठोस पिंड जैसा बना देता है। दुखी आदमी में भी एक अकड़ आ जाती है। जैसे सुखी आदमी बहुत निश्चित रहता है ना कि मुझे सुख है। अगर आपको पूरा निश्चित ना हो, अगर आपको पूरा भरोसा ना हो कि आपको सुख है, तो क्या आप सुख मना सकते हो? बोलो। सुख में एक भरोसा है, अभी जो हो रहा है वो बिल्कुल बढ़िया हो रहा है, ठीक, तो सुख में एक अकड़, एक ठसक है। इसी तरीके से अगर आप बिल्कुल निश्चित रही हैं कि कुछ गलत हो गया, तो क्या आप दुख मना सकते हो? तो दुख में भी एक भरोसा, एक अकड़ है, मैं जानता हूं कुछ गलत हुआ है मेरे साथ। तुम क्या जानते हो? तुम इतने बड़े ज्ञानी हो कि तुम जानते हो कि क्या गलत क्या सही। तुम्हें कुल तस्वीर का कुछ अनुमान भी है? और जिन्हें कुल तस्वीर का अनुमान हो जाता है वो पाते हैं कि उनके पास न सुख मनाने के लिए अवकाश है, न दुख मनाने के लिए समय। उनके पास समय बचता है बस धर्म और कर्तव्य के लिए। ये तीन तरह के जीवन होते हैं, सुखवादी, दुखवादी, जो दोनों एक ही हैं, और तीसरा धार्मिक जीवन। ये न सुख की खातिर जीता है, न दुख का रोना रोता है। ये कहता है सुख भी है दुख भी है, हमें तो वो करना है जो करना है, धर्म का पालन करना है। क्या रोएं सुख को, क्या रोएं दुख को। जहां धर्म है वहां आनंद है, आनंद सुख दुख से पार की हालत है। बात समझ में आ रही है?